फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel the focus trader में। I hope कि आप काफ़ी अच्छे होंगे। Let's ही जानते हैं गाइस यहाँ पे Natural Gas के बारे में और साथ में यहाँ पे क्रूड ऑयल के कुछ एक लेवल्स हैं वो भी आपको बताने वाला हूँ और कहाँ पे क्या होने वाला है Natural Gas में, कहाँ पे बाइंग कर सकते हैं या फिर यहाँ पे Natural Gas में कब तक के लिए आप यहाँ पे अपनी ट्रेड को होल्ड रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको काफ़ी डिटेल में एनालिसिस करके आपको बताने वाला हूँ एंड आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ कि किस किस तरह से यहाँ पे बाइंग बनेगी Natural Gas के अंदर और क्रूड ऑयल के अंदर। तो गाइस अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन को दबा लेना ताकि आपके पास टाइम से नोटिफिकेशन अलर्ट मैसेज पहुंच सके। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको यहाँ डिस्क्लेमर दे दूँ, ये video only for educational purpose के तौर में जारी। मैं यहाँ पर आपको किसी प्रकार का बाई एंड सेल के बारे में रिकमेंडेड ना तो कभी करता हूँ और ना ही कभी करूँगा। आपकी प्रॉफिट एंड लॉस की स्वयं रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो गाइस यहाँ पे हम जो बात करेंगे अब सितंबर मंथ का कॉन्ट्रैक्ट है Natural Gas का और एक लेवल। तो गाइस अब यहाँ पे जानते हैं कि लेवल्स क्या क्या होंगे, फटाफट से यहाँ पे नोट कीजिएगा। और सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको सपोर्ट के बारे में बताऊंगा और सपोर्ट के साथ साथ रेजिस्टेंस के बारे में क्लियर करूंगा, रेजिस्टेंस क्या है यहाँ पे Natural Gas के अंदर। तो गाइस यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे एक लॉन्ग टाइम में एक ट्रेड लाइन आपको यहाँ पे नजर आ रही होगी और ये टू आवर्स का टाइम फ्रेम है। टू आवर्स के टाइम फ्रेम पे आप देखोगे यहाँ पे कि किस तरह से प्लान किया जाएगा। देखिए यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे एक मैंने ट्रेड लाइन यहाँ पे ड्रॉ किया है और ड्रॉ करने के साथ साथ यहाँ पे ट्रेड लाइन का दो, दो बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस हुआ है और अब यहाँ पे Natural Gas इस ट्रेड लाइन को टच करने के लिए ऊपर आएगा। क्यों आएगा गाइस यहाँ पे? क्योंकि यहाँ से एक रिजेक्शन आया है डाउन से, यानी कि यहाँ पे डाउनफॉल होने के बाद में Natural Gas में डाउनफॉल होने के बाद में फिर यहाँ से एक बार बाउंस बैक किया है अपसाइड के लिए और यहाँ पे इस रेजिस्टेंस को फेस करने के लिए दोबारा अपसाइड में आएगा। वो क्या एक ब्लॉक है। देखिए यहाँ ब्लॉक के बारे में बात करूँ, यहाँ पे की रेजिस्टेंस है जो आपको रेड कलर का ब्लॉक आपको नजर आएगा समथिंग अराउंड यहाँ पे एक सौ छियासी, one hundred eight six and उसके बाद में वन हंड्रेड एट नाइन, ये दो लेवल हैं रेजिस्टेंस के जो कि यहाँ पे आएगा Natural Gas. और गाइस यहाँ पे आने के बाद में Natural Gas को अगर ये लेवल निकालता है वन हंड्रेड एट नाइन का, तो यहाँ से ऊपर जब निकलेगा तो काफ़ी बाउंस अपसाइड में आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपको टू हंड्रेड फोर तक के लेवल भी दिखा सकता है। लेकिन अभी जो फिलहाल में जो टारगेट नज़र आ रहा है मुझे, वो टारगेट मुझे यहाँ पे जो नज़र आ रहा है गाइस, यानी कि वन हंड्रेड एट सिक्स एंड उसके बाद में वन हंड्रेड एट नाइन, यानी कि एक सौ नवासी, एक सौ छियासी के दो टारगेट आपको मैं बता रहा हूँ। और यहाँ पे सपोर्ट लेवल की जो हम बात करेंगे, दो सपोर्ट लेवल है यहाँ पे, यानी कि one hundred seven nine and second जो सपोर्ट है हमारे लिए यहाँ पे वन हंड्रेड सेवन सेवन। इन दो सपोर्ट को लेकर के आप यहाँ पे अपसाइड के लिए प्लान कर सकते हैं। क्योंकि गाइस यहाँ पे अगर देखा जाए, थोड़ा सा मैं आपको जूम आउट करके दिखाना चाहूँगा, तो यहाँ पे हमारा ट्वेंटी मूविंग एवरेज के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। Then upside में आया ट्वेंटी मूविंग एवरेज के यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर अपसाइड में से फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पे अपसाइड से यहाँ पे सपोर्ट लेकर के अपसाइड के लिए प्लान बन रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे जो आपका जो एसएल होगा, यानी कि सपोर्ट जो आप मानकर चल सकते हैं 177 एंड उसके बाद में यहाँ पे 179, दो सपोर्ट को लेकर के आप अपसाइड के लिए प्लान कर सकते हैं Natural Gas के अंदर। और फॉरवर्ड्स के चार्ट पे देखते हैं फटाफट से, फॉरवर्ड्स के चार्ट पे क्या प्लान है। देखिए फॉरवर्ड्स के चार्ट पे भी वही यहाँ पे नजर आ रहा है। देखिए फॉरवर्ड्स के चार्ट के ऊपर अगर यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे 200 मूविंग एवरेज आ रही है, यानी कि 187 यहाँ पे एक रेजिस्टेंस क्रिएट कर सकता है यहाँ पे अप साइड के अंदर, जो कि यहाँ पे रेजिस्टेंस जब भी क्रिएट करेगा, यानी कि जब रेजिस्टेंस यहाँ पे जब भी फेस करेगा, जब यहाँ पे Natural Gas अप साइड में ऊपर साइड में आएगा, तो यानी क्लियर यहाँ पे एक साइन है, एक साइन यहाँ पे ये है, क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, काफ़ी टाइम सपोर्ट ले रहा है और फिर यहाँ पे अप साइड के लिए प्लान किया जा रहा है Natural Gas के अंदर। अब यहाँ पे जानते हैं फटाफट से क्रूड ऑयल के बारे में। अगर आपने गाइस अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। और let's see, अब बात करते हैं क्रूड ऑयल में। अब बात करेंगे क्रूड ऑयल के बारे में, तो ये चीज़ें जो है ना आपको समझ में आनी होंगी। समझ में आने के साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए। देखिए कई सारे यूट्यूबर्स क्या क्या बोलते हैं कि क्रूड ऑयल नीचे जाने वाला है, नीचे जाने वाला है। मैं आपसे बोल रहा हूँ कि क्रूड ऑयल अब अप साइड में जाने वाला है। जब मैंने आपको डाउन साइड के लेवल बताए थे, वो डाउन साइड के लेवल अचीव हो चुके हैं। अब यहाँ पे सपोर्ट बना करके, यानी कि ट्रिपल बॉटम बना के अप साइड के लिए प्लान हो रहा है क्रूड ऑयल के अंदर। और यहाँ पे आप इसको मिस मत करना, आप यहाँ पे बाइंग करके चल सकते हैं। यहाँ पे आपको अप साइड में अच्छे खासे टारगेट मिलने वाले हैं, यानी कि क्रूड ऑयल के अंदर। देखिए चार्ट को मैंने क्लोज किया है और क्लोजिंग के साथ साथ आपको फोर आवर्स चार्ट के ऊपर कुछ एक ऐसे सिम्टम और एक लेवल्स आपको बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे सपोर्ट, यहाँ पे सपोर्ट समझिएगा वन टू एंड थ्री, तीन सपोर्ट लिए यहाँ पे, यानी कि ट्रिपल यहाँ पे बॉटम बनाया। ट्रिपल बॉटम जब बनता है गाइस तो अप साइड का अच्छा खासा प्लान आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे अब हमारा प्लान क्या होगा, और यहाँ पे हमारा प्लान जो होगा गाइस, अभी फिलहाल में जो आपको यहाँ पे अगर ये वाला जो लेवल है गाइस, यहाँ पे नोट करना है इस चीज़ को, अगर यहाँ पर इस लेवल को निकालता है, यानी कि six hundred two three three, यानी कि छः हज़ार दो सौ चौंतीस का अगर लेवल निकालता है तो अपसाइड के लिए आपको जो यहाँ पे टारगेट मिलेंगे छः हज़ार तीन सौ अड़तीस तक के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। और साथ में आपको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस यहाँ पे आपको इस तरह का फेस होता हुआ यहाँ पे नजर आएगा, यानी कि आपको प्राइस का जो यहाँ पे मिलेगा, प्राइस कहाँ पे मिलेंगे, छः हज़ार तीन सौ सत्तर तक आपको जाता हुआ नजर आएगा। क्यों आएगा इस, वो समझिएगा। यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे दो ट्रेड लाइन यहाँ पे यूज की है, एक डाउन साइड की और एक सबसे लॉन्ग टाइम की ट्रेड लाइन है जो कि प्रीवियस मंथों से ही लगी हुई आ रही है यहाँ पे। यानी कि जो मैंने यहाँ पे लगाई है, एक कम टाइम की ट्रेड लाइन है, एक लॉन्ग टाइम की ट्रेड लाइन लगाई है, और इन दोनों के जो बीच में जो गैप है ना गाइस, इस गैप को पील करने के लिए अपसाइड में क्रूड ऑयल आ सकता है। क्योंकि गाइस यहाँ पे अगर हम यहाँ पे इस चीज़ को नोट करें, देखिए यहाँ पे अगर क्रूड ऑयल डाउन साइड से यहाँ पे बना करके लेवल्स को यहाँ पे अगर आता है और इस ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट करता है, जो यहाँ पे मैंने ट्रेड लाइन, यहाँ पे जो ट्रेड लाइन का मैंने यूज़ किया है, यानी कि छः हज़ार 6370। इसके ऊपर निकलता है तो फिर आपको शार्पली यहाँ पे 200 मूविंग एवरेज के आसपास यहाँ पे यानी कि 6500 तक भी जाता हुआ नजर आएगा। डाउन साइड में सेलिंग के बारे में प्लान ना कीजिएगा। यहाँ पे डाउन साइड में अब कुछ नहीं है, डाउन साइड के जो लेवल्स थे वो अब आउट हो चुके हैं, अब अप साइड का यहाँ पे प्लान होगा यहाँ पे। और यहाँ पे एक बार मैं, अ, टू आवर्स के चार्ट पर भी देख लेते हैं एंड यहाँ पर भी बुलिश ही है। और वन आवर्स के चार्ट पे देख लेते हैं फटाफट से। ओके, देखिए वन आवर्स के चार्ट पर क्या दिखता है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, अगर यहाँ पर ये जो लेवल मैंने आपको बताया 6234 का, अगर गाइस ये लेवल एक बार निकल गया ना तो समझ लेना कि आपको यहाँ पे रॉकेट होता हुआ नजर आएगा अप साइड में, यानी कि फिर यहाँ पे आपको 6272 एंड उसके बाद में फिर आपको यहाँ पे 6335 एंड 70 तक के लेवल आपको डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे अभी सपोर्ट ले रहा है, सपोर्ट के साथ साथ यहाँ पे अप साइड का प्लान कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट है, डाउन साइड में आया था, यहाँ पे एक ब्लॉक बनाया, सपोर्ट लिया, फिर स्ट्रेट लाइन के ऊपर आया, आने के बाद में यहाँ पे नीचे आया था लेकिन सपोर्ट ट्रेड लाइन के ऊपर ही करके फिर अप साइड के लिए बाउंस किया है। तो यहाँ पे अप साइड के मैंने लेवल्स आपको बता ही दिए हैं। और यहाँ पे डाउन साइड में देखते हैं कि क्या होगा। देखिए डाउन साइड का कोई माहौल नहीं है अभी तक फिलहाल में क्रूड ऑयल के लिए। अगर डाउन साइड में जाना होगा क्रूड ऑयल को तो 6050 से नीचे जब जाएगा तभी यहाँ पे डाउन साइड का कुछ प्लान बनेगा, और नहीं तो यहाँ पे आप अवॉइड कीजिएगा। अगर आप सेलिंग का प्लान करें तो सेलिंग के लिए आप अवॉइड कीजिएगा, ओनली फॉर अभी क्रूड ऑयल बायर्स का बना हुआ है, बायर्स के लिए अभी तैयार हुआ है क्रूड ऑयल। तो चलिएगा इस, इसी के साथ मैं वीडियो क्लोज करता हूँ। आशा करता हूँ कि जो लेवल्स आपको बताएं समझ में आए होंगे। Thank you traders.